तू ही सागे है तू ही किनारा रूंड ता है तू किसका सहारा श्रू आपनू अभावतिक रुदाई जम्नी बाजू होई छे निश्काम कर्मा इतले शूं प्रस्न पुछायो पण कोई उत्तर आप्माम ना आदो थोड़ी वार पची महर्शी औने प्रस्न पुछनार पंडित परवत परफरवा गया पेला पंडित साथे कितलाक अन्यम अनसो पन एमनी साथे हता रस्तामा एक कांटा वाली डाली पड़ी हती महर्शी एने उठावी औने दीरे दीरे एने ठिक करवा माद्या कांटा काडी नाख्वा मावया औने गांठो घसी ने डाली ने लिसी करवा मावी महर्शी परवत पर फरवा जता हता औने आ बदू साथे साथे करता जता हता आकाम मा पूरा छो कल्लाक लागया कांटा वाली डाली आवी सुन्दर लाकडी बनी जता सव आश्चरिय पामया सव आगर चालवा लागया त्यारे रस्तनामा एक भरवार छोक्रो देखायो तेनी लाकडी खोवाई गई हती तेती ते दुखी हतो तरत महर्शी ए पोताना हात्मानी लाकडी ए छोक्रा ने आपी दी थी औने आगर चालवा लागया प्रश्ण पूछनार पंडित ने निश्काम कर्म एटले शूं ए प्रश्ण नों शापदिक नहीं पन व्याभारिक जवाब मली गए हो एक सिक्षित युवा ने रह्मन महर्शी ने पूछिऊ जरे प्राणी सास्त्र ना निश्नातो ए शोधी काडियू छे के रुदेडाबी बाजू छे तो आप शाथी कवो छो के ए जहमनी तरप छे प्रह्मन आपसो श्री महर्शी ए जवाब आपयो बिलकुल साची वाद छ बहुतिक रुदैडाबी बाजू छे और न ना न थी, पन हूँ जे रुदै निवाट करू छू ए अभँतिक छे, औने निश्चित पने जमनी तरप छे आमार उनउ बहु छे, मारे कोई प्रमान्नी जरू न थी, शेतना तमारे कोई प्रमान्नी आवश्यक्तना होए, तो म शरीर मां जठरनी उपर चातीना मध्य मां विविद रंगवाला छो अंगो आवेला छे, अंदर जम्णी तरफ कमलनी कली जेवूं रुदै मध्य थी बे आंगल छेटू छे, एनो मुख बंद छे, अनेना मध्य भाग मां आवेला आकाश मां अग्नान रूपी गाड अहीं बदी नाडियों ना सांधा अने वास्नाओ रहेली छे, ए प्राण अने चित्त ना प्रकाशोणू मूल निवास्थान छे आवी गूड ने गहन वातो करनार श्री रमन महर्षी नो जन्म त्रिस्मी डिसेंबर थयो दक्षिन भारते अनेक संतो आप्या, श्री रमन महर्षी एक विचित्त्र नाम छे मूल नाम वेंकट रामन, त्राण भाईयों मा वचला क्यवाईचे के रमन ज्यारे जन्म्य ए श्रीव ना विजय नो दिवस हतो अन्धक नामना देत्य उपर विजय मेलवी नत्राज श्रीवे तांड़ नुद्यक कर्यानो ए दिवस हतो बहु सुचक आ दिवस, अन्धकार नो पराजय एने प्रकाश नो विजय वेंकट रामन शाला मा गया पण अभ्यास मा एनो जीव न चोटे जोके एने स्मृति अपूर्व अने मन्जाग्रत एनो कोई मित्रक शुक माँचे तो बधूज एने स्मृति मां अंकाई जतो रमतों, पुस्तकों, व्यायां, कुस्ती, तर्वूं साथे वेंकट रामन ने निस्वत बार वर्षे पिता गया सत्तरमा वर्षे जीवन माटे महत्वनी घटना बने शाला ना एक विद्यार्थीनू रूशी मा रूपान तर थायू मदुराई मा घरे एक दिवस कोईक महमान आवी चड़या वेंकट रामन पूछे छे, तमें क्या थी आवो छो महमान जवाब आपे छे, अरूना चलम थी बस आ अरूना चलम नाम साम्डी ने, तेना चित्त पर रहस्य माई असर अंकित्त वाला गी आ नाम्तों में साम्डी उचे, बानी उचे शब्दों मा नौबर्नी सक्वाई एवा उत्साती जुमी उटनार वेंकट रामन ने जाने कोई पुर्व जन्मना संस्काराद जाग्रत थाया होई येवो विरल अनुपोथायो थोड़ात समय मां वेंकट रामन ने जीव ते जीवत मृत्यों न अनुपोथायो समझायों के शरीर नहीं आत्मा अविनावशी छे मनो मन एक दिव संकल्प करेो गर छोड़ुमू छे, अरुना चल मने यात करे छे शीव मने पुकारे हो छे आने श्रीरमन महरशी नी जीवन साधना शरू थे श्रीरमन महरशी ना एक मात्र गुरू ते अरुना चल प्रथम बे सवाबे वर्स एमने अरुना चलम्मा संपूर्ण मौना अवस्था माच पिता गया तेमनी देहातित अवस्था नो एक गालो हतो त्यारे तेमने पाहाडों नी कंदरामा रेवानू शरू करियू अडार सो नववानू थी ओगणी सो बाविस एटले लगबग त्रेवीस वर्षो सु धी श्री रमन कोई न कोई कंदरामा जराया दिरे दिरे अंतरमुक अवस्तामा थी बहारावी बाहिय क्रिया कलाब तरफ अभी मुक्ठवाला गया पहाडों मा हर्वू फर्वू बिक्षा मागवी बुस्तकों माचवा लखवा वगेरे अमना काम होगनी सो सोड मा अमना मा अमनी साथे रेवावी गया क्यारे श्री महर्षी ये कई उ बदी स्त्रियो मारी माँ छे तमें एकलाज न थी माहे दे छोड़े ओ एटले महर्षी नी ना छता मानू समारक भक्तोय बनाव्यो महर्षी पछी थी त्यांच आविवस्या भक्तों नो संग पन त्यां पूँच्यो 1922 मा आजना श्री रमण आश्रम नी तिरुवन्ना महल खातेर सापना थाई श्री रमण और आर्सो चन्नू मा अई आवेला 1950 मा महा प्रहान थाईू फच्यना चोपन वर्षो क्या अई पण गया नहीं छेला 26 वर्ष मंदिर सामे अने पाहाडी मा तो छेला 28 विश्वर्ष श्री रमण आश्रम मा श्री रमण महर्षी महत्तम मौन अज्रया एमनू मौन अच्यन्त मुखर हतूं केमके वाणीनू मौन नोतूं ए आंतरिक मौन हतूं एक लाकणा नी खाट पर आख़्ू जीवन तेवो श्री जीव्या श्री रमण महर्षी ना अन्तिम दिवसो मा तेमना देहमा कैंसर नो व्याथी थायो ने भक्तो ए सर्जरी निवात करी तो महर्षी बूल्या ए तो शरीर नो अतिती छे तेने जाकारो ना उपाई व्याथी तो शरीर ने चेने मने क्या चे तू ही सागे है तू ही किनारा डूंडता है तो किसका सहारा डूंडता है तो किसका सहारा